गुड मॉर्निंग आल स्टुडेंट्स आप लोगों को हम ग्रह विज्ञान के बारे में बताएंगे ग्रह विज्ञान को अंग्रेजी में क्या कहते हैं? ग्रह विज्ञान का अर्थ क्या होता है? ग्रह विज्ञान की परिभाशा क्या होती है? ग्रह विज्ञान का महत्यूम उप्यूगता क्या होती है ग्रह विज्ञान के छेत्र क्या होते है योम ग्रह विज्ञान के तत्त क्या होते है सबसे पहले हम ग्रह विज्ञान को अंग्रेजी में कहते क्या है ग्रह विज्ञान को अंग्रेजी में हम क्या कहते है होम साइंस कहते हैं फिर है ग्रह विज्ञान का अर्थ क्या होता है ग्रह विज्ञान दो शब्दो शे मिलकर बना है ग्रह और विज्ञान ग्रह का अर्थ है घर और विज्ञान का अर्थ है ब्यवस्थित ज्यान अर्धात घर का ब्यवस्थि धंग से अध्यन करना ग्रह विज्ञान की परिभाशा प्रोफेसर कोट जिन के अनुशार ग्रह ब्यवस्था एक व्योहारिक विज्ञान है ग्रह विज्ञान का महत्यों उप्योगता ग्रह बिज्ञान के महत्य और उपयोगिता को निम्न बिंदुओं से स्पस्ट क्या गया है पहला पॉइंट है मारा समय, स्रम, योम, वे की बचत में सहायक दूसरा पॉइंट है मारा आर्थिक, नियोजन में सहायक तीसरा पॉइंट है क्रे बिक्रे योम बचत का ज्ञान अर्जित करने में सहायक चथा पॉइंट है हमारा ग्रह बिज्ञान ब्योसाइक महत पाच्वा पॉइंट है प्रात्मिक जिकिस्सा का ज्ञान प्रात्थ करने में सहायक चठा पॉइंट है स्वास्ते योम, सरीर संबंधी, ज्यान अर्जित करने में सहायक फिर है ग्रह विज्यान के छेत्र, ग्रह विज्यान के छेत्रों का अध्यन विस्तार से किया गया है पहला पॉइंट है ग्रह प्रबंद। दूसरा पॉइंट है हमारा अर्थ बिवस्था तीसरा पॉइंट है स्वास्त रच्छा चौथा पॉइंट है आहार योम पोश़ डिज्ज्ञान। पाचवा पॉइंट है ग्रह गडित, छठा पॉइंट है सिच्छा का प्रचार, साथवा पॉइंट है वस्त्र विज्ञान्यों परिधान, आठवा पॉइंट है बाल पिकास, फिर है ग्रह विज्ञान के तत्तु, ग्रह विज्ञान में वे सभी तत्तों को शम्लित किया जाता है जो परिवार की और सप्ताओं की पूर्ती तथा उदेशियों की पूर्ती करते हैं, ग्रह विज्ञान के तत्तु निम्नलिखित हैं, पहला है नियोजन, दूसरा हमारा है नियंतरण, तीसरा है मुल्ले आंकन, Thank you.